नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम फिर से OBC Reservation के मुद्दे पर जो न्यूज़पेपर के आ, क्या लिखते हैं उसके बारे में क्या तथ्य पेश करते हैं उस बारे में चर्चा करेंगे। ये विषय हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो भी M P P S C aspirants है वो जानते हैं कि किस प्रकार से उनका फ्यूचर इस वाली बात पर टिका हुआ है, चाहे वो कौन सी भी कैटेगरी हो। वैसे तो डायरेक्टली इससे प्रभावित हो रहे हैं ओबीसी और जनरल वाले, लेकिन जो दूसरी कैटेगरी है एस सी एस टी या जो भी, तो उन, उनको पता है कि इसी मुद्दे के कारण डिले हो रहा है। तो सभी का इस पे भविष्य निर्भर कर रहा है, टिका हुआ है। कई लोग इस एग्ज़ाम की चाहत में अपनी जॉब छोड़ के कर्जा लेकर तैयारी करते हैं और सबके अपने अपने पर्सनल प्रॉब्लम्स रहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी ये चीज़ें जो है एक मायने रखती हैं। क्योंकि सरकार जिस तरीके से काम कर रही है या आयोग जिस तरीके से काम कर रहा है, आप मान के चलिए दो हज़ार बाईस का एंडिंग पॉइंट चल रहा है, अगस्त ख़त्म होने वाला है और दो हज़ार उन्नीस के एग्ज़ाम का अभी तक कोई जो है फाइनल कंक्लूज़न नहीं आया है। दो हज़ार बीस का कुछ फाइनल नहीं है, दो हज़ार इक्कीस का एग्ज़ाम भी ले लिया और कोई फाइनल नहीं है, देन दो हज़ार बाईस का फिर कब लेंगे। तो इस प्रकार से चार एग्ज़ाम या चार साल से समझ लीजिए कि इन्होंने भर्ती की ही नहीं है। तो कितने युवाओं का भविष्य जो है प्रभावित हो रहा है, कितने स्टूडेंट्स इसमें इंटर करते एग्ज़ाम्स में कि हम एग्ज़ाम, ये एग्ज़ाम है, ठीक है, हम इसमें जो है भाग लेंगे, पर देखेंगे यदि होता है या नहीं होता, और कितने ही लोग मजबूरी में फिर बाहर चले आते हैं। तो देरी जो है काफ़ी चीज़ों को प्रभावित करती है। तो हम ये चाहते हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कि हम समय समय पर आपको इस मैटर से जो है अपडेट करवाते रहें। अब यहाँ पर आज हम पेपर की जो कटिंग डिस्कस करने वाले हैं, इसका मुख्य उद्देश्य यही है क्योंकि जो भी हम पॉलिटी पढ़ते हैं, सब्जेक्ट जो पीएससी में जितने भी सब्जेक्ट आते हैं उससे रिलेटेड जो सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसका क्या मीनिंग है, ठीक है, तो उससे भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और कहना चाहेंगे आपसे कि अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें और किसी भी प्रकार के सजेशन के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए, तो ये वाली पेपर की डिस्कशन हमने की थी। अब आज के जो मुख्य बात है, क्योंकि आज तेईस अगस्त है, तो ये तेईस अगस्त को दैनिक भास्कर के पेपर की कटिंग है जिसके बारे में हम बात करेंगे। एक्चुअल में पेपर की कटिंग ये थी, लेकिन इसके फ्रंट इतने डिफरेंट हो रहे तो हमने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया ताकि वो हमारे इस वाले जो भी हमारा सेटअप है इसमें फिट हो सके। तो चलिए, जैसे कि हम देख रहे हैं कि ओबीसी आरक्षण का मामला है, हाईकोर्ट में अंतिम सुनवाई शुरू हो रही है और ये अंतिम शब्द सुन के हमें काफ़ी प्रसन्नता हो रही है कि फाइनली कुछ ना कुछ आउटपुट निकल के आएगा, ठीक है। तो सत्ताईस परसेंट आरक्षण के समर्थन में चौदह जो है सत्ताईस याचिकाएं हैं, अर्थात जो बच्चे चाहते हैं कि सत्ताईस परसेंट आरक्षण हो जाए निश्चित रूप से वो ओबीसी के ही कैंडिडेट होंगे। और इसके विरोध में तीस याचिकाएं लगाई है जो चाहते हैं कि नहीं भैया सत्ताईस ना हो, चौदह ही रहने दिया जाए, तो निश्चित रूप से ये अनरिजर्व कैटेगरी के ही स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि हमें पता है कि चौदह और सत्ताईस से दोनों ही बच्चे कैटेगरी के स्टूडेंट्स डायरेक्टली जो है अफेक्ट होने वाले हैं। तो कहीं स्टूडेंट इस कैटेगरी से बाहर चले जाएंगे इस फैसले से और कहीं जो है इस कैटेगरी में अंदर आ जाएंगे।
तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये वाला जो मैटर है, ये जो है जबलपुर का न्यूज़ है, तो सिंपल सी बात है जबलपुर हाई कोर्ट में चल रहा है। हमें पता है मध्य प्रदेश में हमारा मेन जो हाई कोर्ट है जबलपुर में, दो खंडपीठ इंदौर और ग्वालियर में है, तो वहाँ पर भी कुछ मुद्दों पे चलता रहता है, लेकिन ये जबलपुर का है। जस्टिस शीलू नागू एवं जस्टिस वीरेंद्र सिंह की कोर्ट में ये जो है मैटर चल रहा है। अब राज्य सरकार ने क्या करा था 2019 में, जब आपको पता है शायद कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तब उस समय, तो जो ओबीसी आरक्षण था उसको 14% से बढ़ाकर 27% कर दिया था ओबीसी आरक्षण को। और फिर बाद में जब बीजेपी का गवर्नमेंट आया था तब उन्होंने भी इस चीज़ को एज it is रखा था, वो भी 27 के फेवर में थे, ठीक है, ये वाला काम किया था। तो इसके कारण क्या है, काफ़ी विवाद शुरू हो गए थे। 2019 का फिर रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया था इसके बेसिस पे, फिर मेंस भी हो गया, इंटरव्यू भी हो गया। हालांकि अब उसको कैंसिलेशन की बात चल रही है फिर से कि अगर जब तक इसका डिसाइड नहीं होगा एग्ज़ाम के बारे में कुछ नहीं कहा जाता। तो आशिता दुबे व अन्य करीब 30 याचिकाएं ऐसी थी जिसमें प्रदेश में सत्ता, ये हम आपको बता चुके हैं। अब हम आपको ये बताना चाह रहे हैं इस मुद्दे पर कि एक्चुअल में क्या हो रहा है, कोर्ट में क्यों हो रहा है, क्योंकि 27% आरक्षण को अवैधानिक करार देने की मांग की गई है जो 14% आरक्षण चाहते हैं। हमें पता है हमारे जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट होते हैं उनको जुडिशियली रिव्यू का पावर होता है, ठीक है, वो किसी भी ऐसी विधि या नियम को अवैधानिक करार दे सकते हैं जो संविधान के खिलाफ होते हैं, उनके पास पावर होता है, ये हमने पढ़ा है, तो इसीलिए चल रहा है। अब सुनवाई में क्या तथ्य रखे गए हैं वकीलों के द्वारा, तो कल जो सुनवाई हुई थी 22 अगस्त को, उसमें 14% आरक्षण के जो फेवर में थे उनके वकील अपने तथ्य रख रहे थे। तो आज हमारे लिए इम्पॉर्टेंट यहाँ पर तथ्य जानना है कि वो कौन से फैक्टर रख रहे थे, क्योंकि ये हमारी ऐसे राइटिंग में मदद कर सकता है अगर इससे संबंधित कोई क्वेश्चन एग्जाम में आता है। कैसे, देखिए, इन्होंने ये कहा कि मध्य प्रदेश, वन सेकेंड, आदित्य संघी ने मध्य प्रदेश हाईकोर्ट द्वारा 2003 में मयंक जैन के विरुद्ध मध्य प्रदेश राज्य का हवाला दिया है, ठीक है, ये केस है मयंक जैन वर्सेस मध्य प्रदेश स्टेट। इसमें ये कहा है कि चीफ जस्टिस राजा रत्नम की खंडपीठ ने कुल आरक्षण 50 फीसदी से अधिक को अवैधान अनुचित करार दिया था, ठीक है, इन्होंने कहा था। तो इन्होंने एक ये इसके फेवर में रखा कि प्रीवियस जो भी बोले जजमेंट है उनमें ये एक जजमेंट भी है। इसके अलावा उन्होंने एक सुप्रीम कोर्ट का भी जजमेंट रखा और हमें पता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट जो होते हैं काफ़ी इम्पॉर्टेंट होते हैं, अभिलेखीय की तरह वो जो है इस्तेमाल किए जाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट कहा है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा था, ये सेकंड फैक्ट है, कि मराठा आरक्षण से जुड़े जयश्री विरुद्ध महाराष्ट्र राज्य के मामले में स्पष्ट किया था, ठीक है, ये दूसरा था और ये हमारा पहला था। मैंने कहा ना पेपर का हमने दो पार्ट्स में हम इसको कर रहे हैं।
कि मराठा ये जयश्री विरुद्ध महाराष्ट्र राज्य के मामले में स्पष्ट किया है कि जनसंख्या के आधार पर आरक्षण नहीं बढ़ाया जा सकता, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो लोग चाहते हैं कि या जो याचिकाएं सत्ताईस परसेंट आरक्षण के फेवर में है वो यही तथ्य रख रही है कि इनका पॉपुलेशन ज़्यादा है तो इनको कवर किया जाना चाहिए। उनका भी एक तथ्य ये है, और भी कई तथ्य होंगे, हम समय समय पर बात करेंगे। तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का हवाला दिया है कि एक जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि जनसंख्या के आधार पर आरक्षण नहीं बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। उन्होंने कहा है कि सुको ने कुल आरक्षण की पचास फीसदी सीमा को लक्ष्मण रेखा माना है कि किसी भी हालत में सारे आरक्षण को मिलाकर पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ये दलीलें हम इसको ऐसे राइटिंग में बहुत यूज़ कर सकते हैं और कहाँ पर कैसे यूज़ कर सकते हैं आपको पता होना चाहिए। हमारे आंसर को डायनामिक कैसे बनाए, बाबा साहब अंबेडकर के एक स्टेटमेंट को। जब संविधान का निर्माण हो किया जा रहा था तो उस पर भी तर्क वितर्क होते थे कि किन बातों को शामिल किया जाना चाहिए। तो इस केस में अधिवक्ता ने उन्नीस सौ अड़तालीस में बाबा भीमराव अंबेडकर के बारे में कहा, उनके एक भाषण के बारे में कहा है कि उन्नीस सौ अड़तालीस में बाबा भीमराव अंबेडकर ने लोकसभा में दिए भाषण में कहा था, ठीक है, लोकसभा में क्या कहा था कि पिछड़े वर्ग को आरक्षण बढ़ाने की बजाय, ठीक है, अन्य तरीकों से सहायता दी जानी चाहिए। तो यहाँ पर इसका जो है उन्होंने फैक्ट उठाया है। क्या ये, तो ये हम इसको भी हमारी कोई आंसर्स राइटिंग में हम डायनेमिक बनाना कहीं पर इसका इस्तेमाल हो रहा है तो यूज़ कर सकते हैं कि भीमराव अंबेडकर ने लोकसभा में दो जो उन्नीस सौ अड़तालीस में क्या कहा था कि अगर हमें ओबीसी आरक्षण को मतलब आरक्षण नहीं बढ़ाना चाहिए बल्कि उसको अन्य तरीक़ों से सहायता देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि यदि ओबीसी को प्रदेश में सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिया जाता है तो कुल, ये उन्होंने मतलब अंबेडकर का नहीं है, ये वकील का स्टेटमेंट है। तो वकील यही फोर्थ पॉइंट है हमारे इस पेपर कटिंग का आज का कि सत्ताईस फीसदी आरक्षण अगर दिया जाता है तो कुल आरक्षण सेवेंटी थ्री परसेंट हो जाएगा, जिसमें कि ई डब्ल्यू एस आठ का दस परसेंट आरक्षण भी शामिल है। तो बचे कुछ आप अब निकाल लीजिए कि क्या स्थिति रह जाती है, पिछो कितना परसेंट रह जाता है, लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन परसेंटेज। अब ट्वेंटी सेवन परसेंट में बच रहा है वो ओनली ओपन कैटेगरी के लिए। तो आप बताइए कि उन बच्चों के साथ भी अन्याय हो रहा है या खैर वो सबकी अपनी अपनी दलीलें रहेंगी और फाइनली जो भी न्यायालय निर्णय देगा वो सर्वोपरि है। तो ओबीसी आरक्षण के समर्थन में अब तो ये इतना हुआ था बाईस अगस्त को, अब तेईस अगस्त को आज की भी डेट है, तो उसके बारे में जितनी भी चीज़ें हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो दोस्तों I hope आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। So please subscribe our channel, like share comment, have a nice day and thanks for watching. और देख सकते हैं पेपर की कटिंग हमने दो हिस्सों में समझाई है आपको, और मेन कटिंग ये है, ठीक है, ये पूरी फुल कटिंग है लेकिन हमने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। ओके।